हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल RCE, बस AC and Modification पर आज आपके लिए एक और वीडियो लेके आए हम 3700 वील बेस ट्रैवलर जो फिक्स ग्लास के साथ हमने बनाई है इसमें फ्रेंट में हमने बंपर दिया है और ग्रिल दिया है फ्रेंट बंपर और ग्रिल ये कुछ पिक्चर जो है ये आपकी जो डिजायर इस तरह का है ये फ्रेंट बंपर एंड ग्रिल रेड कलर में आपकी ग्रिल है शिल्वर कलर में बंपर में डिजाइन है एक्स्टीरियर पूरी गाड़ी की लुक उपर केरियर, केरियर पे रेड कलर, यह 3700 विल बेस, 17 सीटर गाड़ी है, आप बाहर की एक्सिरियर की लुक देखी गा, इसमें फिक्स ग्लास, एक्सिरियर में डिजाइन है, नीचे एक 5 इंची का सिल्वर कलर पट्टा डाला हुआ है, यह कस्टमर की एक स्पेसल डिमांड इससे गाड़ी की लुक बहुत बढ़िया निकल के आई है, यह पूरा आपका टायर के उपर, और पीछे तक, जो बॉर्डर है, पूरा सिल्वर कलर में, यह एक डिजाइन इसमें डाला हुआ है, सिल्वर विद रेड, एक्सिरियर में लगेज, यह कंपनी का लोगो है, आर बैक से आपको दिखाते हैं, बैक से एक्स्टीरियर में आपका जो लगेज है, उसका डिजाइन किस तरीके से, यह लगेज का एक्स्टीरियर में डिजाइन कुछ इस तरीके से बैक साइट से दिखेगा, पूरी गाड़ी की लुक बैक से यह है, बैक में फिक्स ग्लास, प सेकंड साइट से अगर हम गाड़ी आपको दिखाए तो कुछ इस तरीगे से गाड़ी देखने में लगेगी थोड़ा सा विजिबिल्टी की प्राब्लम हो सकती भी बहुत जबरदस धूप इस टाइम निकली हुई शायद आपको पिक्चर में थोड़ा सा किलियर्टी ना दिखे फिर भी हम अच्छा दिखानी कोशिश करेंगा आपको अब थोड़ा सा आपको एक्स्टीर दिखाते हैं एक्स्टीर दिखाने से पहले आपको हम हमारे जो कस्टमर उनसे मुलाकात कराते हैं कैसी गारी उनको लगी किस तरह का sow को देते हैं उन्होंसे मिलवाते हैं हमारी तरफ से हम हमेशा बैस देते हैं हमेशा अच्छा करने कोस् немного है लेकिन gonna dose तो है किका होता है तो किक स्थ संद्धार बनाई है तो पहले तो अब थोड़ा सा जो भी गाड़ी का फीडबैक है हमारे गोवन जी बताएंगे कैसा क्या लगा कहा इनको कुछ अच्छा लगा कहा बूरा लगा अच्छा वगा तो नहीं कुछ कमी होगी तो उसको हम फीचर में जरूरूर्द तो आपको अच्छी बहुत सुन्दर जो मेरे मन माफिक काम कराना चाहिए वो काम हुआ मेरा और मुझे किसी भी प्रकारगी किसी भी कोई मतलब शिकाइद नहीं है भी आसे और मैं भी चाहता हूँ बवान आपकी क्रपा ऐसा ही बनाए रहे आप पर अच्छा करेंगे तो हम और सुधार निकों अपनी तरफ से हमने बहुत त्षा काम करके आपको दिया है फिर भी और क्या क्वालिटी को कैसे इंप्रूब कर सकते हैं अभी आपको थोड़ा सा अंदर से हम और दिखाते हैं गाड़ी अंदर से कैसी बनी है क्या क्या हमने इसमें लगाया है सारी अभी तक इस टाइब करने किसी के बास नहीं है इस हैंडल के अंदर पूरा अपना दिखाओ जाए तुम दे दो इतना बड़ा है कि इसके अंदर आप यह फूरा फोन रख सकते हैं चलते टाइम पर ड्राइवर कंड़क्ट को भी बैठें तो पूरा फोन रख सकते हैं यह इतनी बड़िया है पकड़ने के लिए गेट बंद करने के लिए नीचे पॉकेट है इस पॉकेट में एक लिटर की वाटर बॉटल है और यह यहां पर आपका पूर्जबर कुछ भी मैगजीन वगरा पेपर वगर रखने के लिए तो यह सुरौाज से बाकी अंदर आपको जो हमने बनाया है फोड़ से इतना स्लीम बशेतना और इतना चोटा वभी तक किसी पषबास नहीं है तोटा मेपास liegt अदर डारेक्षिघ इस्टीरियो की है वह आप देखें अगर पीछे बैठा हुआ परसन कोई भी इसको देखेंगा ना पूरा दिखेगा आपको यह दिस्प्लेइब यह एंडरो स्टीरियो है इसके अंदर में यह पूरा इसी का कंट्रोलर और सारे स्विचे कंट्रोलर पैनल फूरा कंप्रीट यहीं पर है थोड़ा सा अंदर आपको दिखाते हैं अंदर से किस तरीक से बनी होई है सारी लाइट से हमोन कर लेते हैं आपको थोड़ा संदर से दिखाते हैं आप देखिएगा पहले सुरुवात करते हैं यहीं से हमने एक यह जो है हैंड्रेक पे कवर बनाया फाइवर का इसके अंदर में परफ्यूम बॉटल है यह हमने डबल टेप से फिक्स किया हुआ यह परफ्यूम है परफ्यूम बॉटल और यहां पर वगण में यह एक योस्बी चार्जर दिया हुआ ड्राइवर को मॉबाइल फोन चार्ज करने के लिए साइड में यह पॉकेट है चोटा सा जो भी पानी की बॉटल और कुछ भी सवान आपने लखना फोन्स वगरा उसके लखने के लिए यह रोलर कटन्स हमने सारी लगाया हुआ इसको अगर आप हटाएं कर्टन को यह वापत हमने कर्टन खोल दिया तो रूलर कर्टन भी हमने इस गाड़ी में दिया हुआ है यह भी मैंने लगा दिया थोड़ा सामने से धूप आ रही थी और कुछ यह लुख है गाड़ी की 2x1 जो है सीट सेंस में यह हैडस वाली सीट उपर की लुक कुछ यह है अब देखेगा डिजाइन यह इंटीरियर है और टू बाइवन हैडस वाली सीट इसमें 12 सीट विद सोफा फिक्स सोफा हमने इसमें गाड़ी में बनाया है इसी वेंट के अंदर रिखती जोर आपको